हेलो बच्चों, आज का हमारा टॉपिक है स्ट्रक्चर। स्ट्रक्चर क्या होता है उसकी डिफाइन करना है, स्ट्रक्चर के वेरिएबल हम कैसे क्रिएट करेंगे, एरे ऑफ स्ट्रक्चर क्या होता है और स्ट्रक्चर के जो मेंबर्स हैं वो किसी फंक्शन को पास करने हैं तो वो कैसे करेंगे, ये हम आज देखेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं स्ट्रक्चर की डेफिनेशन। स्ट्रक्चर जो है वो एक यूजर डिफाइंड डेटा टाइप है जिसका उपयोग विभिन्न प्रकार के डेटा को समूह में स्टोर करने के लिए किया जाता है। अगर हमें अलग-अलग टाइप का डेटा को स्टोर करना है तो हम क्या करते हैं, स्ट्रक्चर का यूज़ करते हैं। इससे पहले हमने देखा था कि एरे, एरे क्या होती है। तो मैं एरे में हमने देखा कि एरे क्या है, array is the collection of homogeneous element. Array जो है वो सेम टाइप के डेटा को स्टोर कर सकता है। एरे में जो डेटा स्टोर होगा उनका जो डेटा टाइप होगा वो सेम होगा। फॉर एग्जांपल, हमने किसी स्टूडेंट के मार्क्स एंटर करवाने थे, तो अगर उस स्टूडेंट के पांच सब्जेक्ट हैं तो पांच सब्जेक्ट में जो उसके मार्क्स होंगे वो तो सारे सेम टाइप का डेटा होगा, क्योंकि वो सारा डेटा जो होगा वो इंटीजर टाइप का होगा। तो वहाँ पे हमने क्या किया, इंटीजर टाइप की एक एरे बना ली और उससे हमारा काम हो गया। लेकिन अगर हमें किसी स्टूडेंट का रोल नंबर भी एंटर करवाना है, उसकी क्लास भी एंटर करवानी है, उसका नाम भी एंटर करवाना है, तो हम क्या करना पड़ेगा, तो हमें तीन एरे बनानी पड़ेगी, एक नेम की, एक क्लास की, एक रोल नंबर की। तो उसके बजाय हम क्या करें, एक स्ट्रक्चर बना लें, क्योंकि स्ट्रक्चर जो होता है वो डिफरेंट टाइप के डेटा को भी स्टोर कर सकता है। Structure is the collection of heterogeneous element, जहां जो एरे है वो होमोजेनियस एलिमेंट जो सिमिलर टाइप के डेटा हैं उनका कलेक्शन है, तो स्ट्रक्चर जो है उसमें डिफरेंट डिफरेंट टाइप के डेटा हो सकते हैं। तो यही हमने डेफिनेशन में लिखा हुआ है कि स्ट्रक्चर एक यूजर डिफाइंड डेटा टाइप है। हमने जो डेटा के टाइप देखे थे, basic data type, derived data type और यूजर डिफाइंड डेटा टाइप है। तो स्ट्रक्चर जो है वो क्या है, एक यूजर डिफाइंड डेटा टाइप है जिसका प्रयोग विभिन्न प्रकार के डेटा को समूह में स्टोर करने के लिए किया जाता है। फॉर एग्जाम्पल, यदि हम किसी स्टूडेंट की जानकारी स्टोर करना चाहते हैं, जैसे रोल नंबर है, नेम है, क्लास है, तो ये हम एरे की मदद से कर सकते हैं, लेकिन इसमें हमें तीन अलग-अलग एरे की ज़रूरत होगी। लेकिन स्ट्रक्चर का यूज़ करके यह काम हम बड़ी आसानी से कर सकते हैं। तो स्ट्रक्चर क्या हुआ, स्ट्रक्चर एक यूजर डिफाइंड डेटा टाइप है जिसका प्रयोग विभिन्न प्रकार के डेटा को समूह में स्टोर करने के लिए किया जाता है। और एरे क्या है, array is the collection of homogeneous element, same type के जो डेटा है उनको स्टोर करने के लिए एरे का यूज किया जाता है।
उसके बाद आता है स्ट्रक्चर का डिक्लेरेशन, कैसे हम स्ट्रक्चर को बनाते हैं। तो स्ट्रक्चर को बनाने के लिए जो भी प्रोग्राम हम लिखेंगे उसमें सबसे पहले हम क्या करेंगे, स्ट्रक्ट कीवर्ड का यूज करेंगे। S T R U C T, struct keyword का यूज करेंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, स्ट्रक्चर का नाम लिखेंगे। जैसे हम एरे का नाम लिखते हैं, किसी वेरिएबल का नाम लिखते हैं, वैसे स्ट्रक्चर का भी नाम लिखेंगे। तो हमने क्या किया, स्ट्रक्ट कीवर्ड लगाया, उसके बाद स्ट्रक्चर का नाम लिख दिया। उसके बाद क्या किया, करली ब्रैकेट स्टार्ट कर दी। फिर यहाँ पे हमने क्या करना है, जो तीन डेटा हम ले रहे हैं, कौन-कौन से, रोल नंबर, नेम, क्लास, उनका डेटा टाइप के साथ नाम लिखना है। तो रोल नंबर जो है वो कौन सा डेटा टाइप हुआ, इंटीजर टाइप का होगा, तो हमने लिखा इंट रोल नंबर। नेम जो है वो कौन से टाइप का होगा, वो तो करेक्टर टाइप का होगा, उसमें तो करेक्टर्स होंगे, तो यहाँ पे हमने लिखा कैर टाइप का डेटा टाइप। और जो क्लास है नाइन, टेन, इलेवन, ट्वेल्व, वो कौन से टाइप का हुआ, इंटीजर टाइप का, तो हमने क्लास को भी क्या ले लिया, इंट ले लिया। और उसके बाद हमने क्या किया, ये जो ब्रैकेट स्टार्ट कर दी थी ये हमने क्लोज कर दी यहाँ पे। और उसके बाद हम क्या करेंगे, जो स्ट्रक्चर के ऑब्जेक्ट बना रहे हैं, जो उसके वेरिएबल बना रहे हैं, वो हम बनाएंगे। तो हमने कितने ऑब्जेक्ट बनाए यहाँ पे, name one, name two, name three और लास्ट में क्या लगा दिया हमने, सेमीकोलन। तो ये जो हमने इसके ऑब्जेक्ट्स बनाए हैं, तीन बनाए हैं, नेम वन, नेम टू और नेम थ्री, इन तीनों को हम कोमा लगा के सेपरेट कर देंगे एक दूसरे से। तो इस तरह से क्या किया हमने, स्ट्रक्चर को डिक्लेयर कर लिया। उसके बाद जो हमने स्ट्रक्चर के एलिमेंट हैं उनको इनिशियलाइज कैसे करेंगे, स्ट्रक्चर एलिमेंट्स इनिशियलाइजेशन। हमने देखा कि हमने क्या लिया था, तीन यहाँ पे हमने वेरिएबल लिए थे, कौन-कौन से, एक तो रोल नंबर है, एक नेम है, एक क्लास है। इनकी वैल्यू हम कैसे देंगे, तो इनकी वैल्यू हम कैसे देंगे, पहले ऑब्जेक्ट को वैल्यू देनी है हमें, जो नेम वन है उसको हमें वैल्यू देनी है, तो हम कैसे देंगे, स्ट्रक्ट, जो पहले तो हम क्या करेंगे, स्ट्रक्ट कीवर्ड लिखेंगे। उसके बाद पहला जो ऑब्जेक्ट है नेम वन, उसका नाम लिखेंगे नेम वन। उसके बाद इक्वल टू का निशान लगाएंगे, करली ब्रैकेट स्टार्ट होगी, लास्ट में बंद होगी, और उसके बीच में पहला जो वेरिएबल था यहाँ पे हमारा क्या था, रोल नंबर, तो रोल नंबर की वैल्यू लिख दी वन। सेकंड था नेम, नेम लिख दिया राम, और थर्ड था क्लास, ये लिख लिया हमने टेन क्लास। तो ये कर दिया। नेम जो रोल नंबर है और जो क्लास है वो कौन से टाइप की है, इंटीजर टाइप की है, तो हमें सिंपली लिखना है यहाँ पे कि इंटीजर टाइप की है, तो हमें सिंपल नंबर लिख दिया यहाँ पे। लेकिन जो हमारे यहाँ पे करेक्टर टाइप का है, जो कैर टाइप का है, उसको डबल कॉमा के बीच में लिखना है हमें। जो इंटीजर टाइप का है उसको तो सिंपली हमने लिख दिया, लेकिन जो कैर टाइप का है उसको डबल कॉमास के अंदर लिखना है हमें। तो इस तरह से हम वैल्यू को इनिशियलाइज करते हैं कि जो हमने ऑब्जेक्ट्स बनाए हैं इनकी वैल्यू हम कैसे देंगे। तो नेम वन में पता है हमें कि इसमें क्या-क्या हो सकता है, इसमें एक तो रोल नंबर होगा, एक क्लास होगा और एक नेम होगा। तो हमने रोल नंबर वन, नेम राम और क्लास टेन डाल दिया और लास्ट में सेमी कॉलन हमें लगाना है। उसके बाद है एक्सेस Structure एलिमेंट। जो हमारे Structure के जो एलिमेंट्स हैं वो हम कैसे एक्सेस करेंगे। Structure के जो एलिमेंट्स हमारे हैं कौन-कौन से थे, जैसे रोल नंबर था वहाँ पे, नेम था, क्लास था, उसको हम कैसे एक्सेस करेंगे, उसकी वैल्यू हम कैसे लेके आएंगे। हम Structure एलिमेंट को वेरिएबल नेम लिखने के बाद, Structure एलिमेंट को वेरिएबल नेम लिखने के बाद डॉट ऑपरेटर और फिर Structure एलिमेंट का नाम लिख के एक्सेस करते हैं। जो हमारे पास Structure एलिमेंट है वो कौन-कौन से हैं, वो है हमारे पास रोल नंबर, नेम और क्लास। तो उनको हमें एक्सेस करना है तो कैसे करेंगे, एक डॉट ऑपरेटर लगाएंगे और डॉट ऑपरेटर से पहले हम क्या करेंगे, उस ऑब्जेक्ट का नाम लिखेंगे। पहले जो हमने वेरिएबल्स बनाए थे उनका नाम लिखेंगे। जैसे हमने नेम वन बनाया था तो हम नेम वन के लिए इसको एक्सेस करना चाह रहे हैं, तो name one dot roll number, name one dot name, name one dot class. ये हमारे पास क्या थे, इसके जो एलिमेंट्स थे इनको हमने एक्सेस किया है इन वेरिएबल्स के अंदर। तो किसकी हेल्प से करेंगे, डॉट ऑपरेटर की हेल्प से करेंगे। सबसे पहले हम जो वेरिएबल था उसका नाम लिखेंगे और उसके बाद जो एलिमेंट एक्सेस करना है उसका नाम लिखेंगे और बीच में डॉट लगा देंगे। ऐसे नेम है और क्लास है। उसके बाद आता है array of Structure। Array of Structure में क्या है, यदि हम किसी भी Structure के एक से अधिक वेरिएबल बनाना चाहते हैं तो हम एरे का उपयोग करके उसकी सबस्क्रिप्ट वैल्यू के साथ एक नाम देकर ऐसा कर सकते हैं। अगर हमें क्या करना है, Structure के एक से ज़्यादा वेरिएबल बन रहे हैं तो हम कैसे करते हैं, अगर हम किसी स्ट्रक्चर के एक से ज़्यादा वेरिएबल बनाना चाहते हैं तो हम एरे का यूज़ करते हैं और उसके जो सबस्क्रिप्ट लिखते हैं उसके साथ क्या कर देंगे, उसका वैल्यू का मान दे देंगे, उसकी वैल्यू लिख देंगे। तो इसमें बन जाएगा हमारे पास एरे ऑफ Structure, Structure का एरे। तो प्रोग्राम कैसे लिखेंगे इसका देखते हैं। सबसे पहले क्या किया, कमेंट डाल दिया। सिंगल लाइन कमेंट के लिए हम क्या करते हैं, डबल स्लैश लगाते हैं। डबल स्लैश लगा के लिख दिया हमने use of an array in Structure। ये हमारे प्रोग्राम का नाम भी हो गया जो हमने कमेंट में डाल दिया। उसके बाद हमने क्या किया, वही दोनों हेडर फाइल लगाई, hash include I O S T M dot H और हैश इंक्लूड कोनियो डॉट एच। उसके बाद क्या किया, Structure का नाम लिखा विद स्ट्रक्ट कीवर्ड। पहले स्ट्रक्ट कीवर्ड लिखेंगे और उसके बाद क्या करेंगे, Structure का नाम लिखेंगे जो क्या नाम है, स्टूडेंट नाम है। उसके बाद करली ब्रैकेट स्टार्ट कर दी, इंट रोल नंबर और कैर नेम, और नेम में जो है वो स्ट्रिंग होती है नेम। जो हमारे करेक्टर्स होते हैं जैसे कि ए बी सी जो भी हैं, जब इनका हम एक मतलब एक सीरीज बना देते हैं, एक नाम लिखना चाह रहे हैं हम राम, तो राम में तो तीन करेक्टर आ गए, तो ये एक स्ट्रिंग बन गई। तो इसके लिए हमें क्या बताना पड़ता है, साथ में बताना पड़ता है कि ये जो हम, अ, कैर टाइप का जो नेम वेरिएबल ले रहे हैं इसमें कितने नंबर आ सकते हैं, कितने करेक्टर्स आ सकते हैं। तो यहाँ पे हमने लिखा कि जो नेम होगा वो 15 तक लॉन्ग हो सकता है, उसमें 15 करेक्टर आ सकते हैं। और उसके बाद ब्रैकेट बंद कर दी, सेमी कॉलन लगा दिया और फिर वॉइड मेन फंक्शन स्टार्ट हुआ। वॉइड मेन के बाद पता है हमें करली ब्रैकेट स्टार्ट होती है और फिर क्लियर फंक्शन हमने लगाया। क्लियर फंक्शन क्यों लगाते हैं, जो हमारे प्रोग्राम की प्रीवियस आउटपुट है वो हमें शो ना हो। अगर हम प्रोग्राम को बार-बार रन कर रहे हैं तो सिर्फ जो करंट आउटपुट है वही आए, पीछे वाली ना दिखाई दे। पीछे वाली जो, आ, जो स्क्रीन है मतलब हमारे आउटपुट की वो क्लियर दिखाई दे, सिर्फ करंट आउटपुट हमें दिखाई दे, तो हम क्या यूज़ करते हैं, क्लियर स्क्रीन फंक्शन यूज़ करते हैं। उसके बाद हमने क्या किया, स्ट्रक्ट कीवर्ड लगाया, स्टूडेंट हमारे करेक्टर Structure का नाम है, और उसके बाद हमने क्या किया, एक एरे बना ली यहाँ पे रिकॉर्ड 3, जो सबस्क्रिप्ट में जो मान दिया, जो वैल्यू दी वो कितना दी, 3। तो यहाँ पे एक एरे बना ली। तो यहाँ पे होएगा हमारे पास एरे ऑफ Structure। तो कैसे काम करेगा ये, इंटीजर टाइप के दो वेरिएबल और ले लिए, आई और एन। आई जो लिया है वो हमने फॉर लूप चलाने के लिए लिया है। आई जो यूज़ कर रहा है वो किसके लिए किया है, फॉर लूप चलाने के लिए। तो यहाँ पे आई की वैल्यू कितनी है, zero, I less than three है, यस कंडीशन ट्रू है, ट्रू है तो नीचे आएगा। Enter roll number and name of I plus one, I plus one, I कितना है, जीरो है, प्लस वन अब कितना हो गया, वन हो गई। यहाँ पे जो वैल्यू हो गई वो क्या हो गई, वन हो गई। तो हमारी स्क्रीन पर लिखा आएगा enter roll number and name of one student. ठीक है, स्क्रीन पे लिखा आएगा enter roll number and name of one student. ये देखो, enter roll number and name of one student. तो हमें क्या करना है, वैल्यू एंटर करवानी है। तो वैल्यू एंटर करवाने के लिए क्या करें हम, सी इन का यूज़ करते हैं। सी इन क्या करता है, वैल्यू को एक्सट्रैक्ट करता है। तो यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, वैल्यू को एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं कीबोर्ड से। और ये जो ऑपरेटर होता है इसको एक्सट्रैक्शन ऑपरेटर बोला जाता है और इसको इंसर्शन ऑपरेटर बोला जाता है। तो इसने क्या किया, record I dot roll number, record I dot roll number. तो पहले बच्चे का जो रोल नंबर हम देना चाहते थे वो यहाँ पे हम एंटर करवा देंगे। उसके बाद क्या हुआ, C in dot get, C in dot get record I dot name, dot name के बाद कोमा है और फिर फिफ्टीन। ये हमारा फॉर्मेट है जो हम करेक्टर को एंटर करवा रहे हैं। तो यहाँ पे जो वैल्यू एंटर करी हमने वो करी हमने एक सौ एक और राम। जो रोल नंबर डाला वो हमने एक सौ एक डाल दिया और नाम जो है वो हमने राम डाल दिया। उसके बाद ये हमारा जो लूप है ये कब तक चलेगा, जब तक i is less than three है। तो अभी आई की वैल्यू वन थी यहाँ पे, अब क्या हुआ, आई प्लस प्लस, आई की वैल्यू कितनी हो गई, टू हो गई। तो हमने दोबारा से एक बच्चे का यहाँ पे डाल दिया रोल नंबर और नाम। उसके बाद लूप क्या करेगा, फिर से जाएगा और आई की वैल्यू कितनी हो गई, टू हो गई, टू हो गई, two is less than three, yes condition is true. तो ये फिर से एग्जीक्यूट होगा थर्ड टाइम। और फिर क्या हुआ, वैल्यू एंटर करवा ली हमने एक सौ तीन अन्नू। तो तीन बच्चों के यहाँ पे एंट्री हो चुकी है। अब क्या हुआ, आई की वैल्यू तीन हो गई, तो three is less than three, no condition क्या है, फॉल्स है, तो ये कहाँ जाएगा, इस लूप से बाहर चला जाएगा। इस लूप से बाहर जाके हमारे पास क्या आया, नेक्स्ट जो line I, C out for which position student record do you want get. आप कौन सी पोजीशन के जो स्टूडेंट है उसके रिकॉर्ड को गेट करना चाहते हो, लेना चाहते हो। तो हमने तो कोई नंबर डाल दिया यहाँ पे, जैसे हमने यहाँ पे नंबर डाला टू, तो हमारे पास स्क्रीन पे क्या आ गया, टू पे कौन सा था, ये वाला, 102 रवि, तो 102 रवि यहाँ पे आ जाएगा। तो देख लेते हैं एक बार फिर से। सबसे पहले क्या किया, हेडर फाइल डाली, फिर हमने एक स्ट्रक्चर बनाया स्टूडेंट नाम का। उसके बाद उसने हमने दो वेरी यहाँ पे एलिमेंट्स लिए, कौन से, रोल नंबर और नेम। नेम की जो स्ट्रिंग लेंथ थी वो थी 15। उसके बाद हमने ये ब्रैकेट बंद कर दी, सेमी कॉलन लगा दिया, वॉइड मेन स्टार्ट किया, क्लियर स्क्रीन फंक्शन लगाया। फिर हमने क्या बनाई यहाँ पे, एरे ऑफ Structure। Structure जो है वो कीवर्ड लगाया यहाँ पे स्ट्रक्ट, और फिर स्ट्रक्चर का नाम लिखा जो कि स्टूडेंट है, और फिर हमने एक एरे ली यहाँ पे रिकॉर्ड नाम की। उसके बाद हमने दो वेरिएबल और लिए, आई और एन। आई के लिए जो फॉर लूप के लिए यूज करा हमने, और फिर हमने क्या किया, तीन बच्चों के यहाँ पे डेटा एंट्री करवा ली, रोल नंबर और नेम। उसके बाद हमने यूजर से पूछा for which position student record you want to get, तो उसने डाला एन, कुछ भी डाल सकता है वन टू थ्री में से। तो वन टू थ्री में से जो भी डाला, फॉर एग्जाम्पल हमने टू डाला, तो फिर हमारे पास हमने जो प्रिंट करवाया वो ये लाइन प्रिंट करवाई कि ये लाइन हम चाहते हैं। तो इसके लिए क्या आया, record N minus one. Record N minus one means कौन सा रिकॉर्ड यहाँ पे एंटर करवाना चाह रहा था वो, डॉट रोल नंबर, क्योंकि जो हमारे पास जो लूप जा रहा था वो कहाँ तक जा रहा था, थ्री तक जा रहा था, उससे एक कम होगा यहाँ पे, तो और डॉट रोल नंबर, उसका रोल नंबर आ जाएगा और फिर उसका नाम आ जाएगा। तो आपको ये प्रोग्राम एज it is याद कर लेना है। उसके बाद आता है नेस्टिंग ऑफ Structure. हमने नेस्टिंग लूप पढ़ा था पहले। नेस्टिंग लूप क्या था, जब एक लूप के अंदर हम दूसरा लूप यूज कर रहे हैं, पहले से if else था एक, उस if else के अंदर हमने फिर से if else का यूज करा, तो वो क्या था, नेस्टिंग ऑफ लूप था। उसी तरह नेस्टिंग ऑफ Structure क्या है, जब हम एक स्ट्रक्चर को दूसरे स्ट्रक्चर में यूज करते हैं तो उसे नेस्टिंग ऑफ Structure कहा जाता है। तो कैसे यूज करा, प्रोग्राम देखते हैं। स्ट्रक्ट कीवर्ड लिखा क्योंकि हमें बुक्स नाम का एक स्ट्रक्चर बनाना था। स्ट्रक्ट कीवर्ड है, बुक्स जो है वो एक स्ट्रक्चर का नाम है। यहाँ पे हमने क्या किया, कैर नाम का एक एरे ले ली बुक नेम से, सॉरी एरे जो कैर, कैर टाइप का हमने यहाँ पे एक एलिमेंट लिया बुक नेम, और बुक नेम जो है वो 20 लेंथ तक हो सकता है। हमने इसकी करली ब्रैकेट बंद कर दी। उसके बाद हमने दूसरा जो स्ट्रक्चर लिया वो कौन सा लिया, स्टूडेंट नाम का। ये हमारा पहला स्ट्रक्चर था। दूसरा हमने क्या लिया, स्टूडेंट नाम का। स्टूडेंट में हमने रोल नंबर नेम डाल दी और यहाँ पे हमने क्या किया, ये स्ट्रक्चर ले लिया यहाँ पे स्ट्रक्ट बुक्स बी।
एक स्ट्रक्चर के अंदर दूसरा स्ट्रक्चर यूज हो रहा है, तो ये क्या हुआ, नेस्टेड स्ट्रक्चर। और इसका जो हमने यहाँ पे वेरिएबल लिया वो कौन सा लिया, रिकॉर्ड नाम का। फिर जब हम इसके डेटा मेंबर की जो वैल्यू एंटर करवाएंगे वो कैसे करवाएंगे, तो वो हम सी इन की हेल्प से करवाते हैं। C in record dot roll number, C in dot get record dot name comma fifteen. जब हम कैर टाइप का करवाते हैं तो ऐसे करवाते हैं। C in dot get record dot B dot book name comma twenty. तो सी इन का यहाँ पे हमने यहाँ पे क्या कर रहे हैं, हम जो नेस्टेड स्ट्रक्चर था उसकी वैल्यू एंटर करवा रहे हैं। और इसकी वैल्यू हम प्रिंट कैसे करवाएंगे, सी आउट कैसे करवाएंगे, C out record dot B dot book name. ये जो हमारा नेस्टेड स्ट्रक्चर था ये उसकी वैल्यू को प्रिंट करवाने के लिए हमने यहाँ पे यूज किया है। तो ये प्रोग्राम हमें देखना है कि इसमें नेस्टिंग ऑफ स्ट्रक्चर कैसे यूज हुआ। एक स्ट्रक्चर के अंदर जब दूसरा स्ट्रक्चर यूज हो रहा है तो हमने उसको बोला nesting of structure. Last point आता है हमारे पास, passing structure member to function. Passing structure member to function कि जो स्ट्रक्चर के जो मेंबर्स हैं वो हमें किसी फंक्शन को पास करने हो तो हम कैसे करेंगे, देखते हैं। हम स्ट्रक्चर मेंबर्स को भी एक फंक्शन के लिए भेज सकते हैं। जो स्ट्रक्चर के मेंबर हैं उनको हम एक फंक्शन के लिए भेज सकते हैं और हम पूरे स्ट्रक्चर को भी एक फंक्शन के लिए भेज सकते हैं। क्या कहा, हम स्ट्रक्चर मेंबर्स को भी एक फंक्शन के लिए भेज सकते हैं और एक पूरे स्ट्रक्चर को भी हम एक फंक्शन के लिए भेज सकते हैं। स्ट्रक्चर को मेन फंक्शन के बाहर डिफाइन करना पड़ता है ताकि यह सभी फंक्शन के लिए उपलब्ध हो सके। जो हमने स्ट्रक्चर बनाया है उसको कहाँ डिफाइन करेंगे, मेन फंक्शन के बाहर, ताकि यह सभी जो फंक्शंस हैं उनके लिए अवेलेबल रह सके। इसका जो प्रोग्राम है वो हमें करना है। सबसे पहले क्या किया, कमेंट डाला, program to pass structure member to function, दोनों हेडर फाइल डाली, स्ट्रक्ट नाम का की, स्ट्रक्ट कीवर्ड लिया, स्टूडेंट जो है वो स्ट्रक्चर का नाम हो गया, इंट टाइप का क्लास और रोल नंबर ले लिया, वेरिएबल दे लिया हमने एक रिकॉर्ड, और जो वॉइड मेन फंक्शन है वो हमने स्टार्ट करा। वॉइड मेन में क्लियर स्क्रीन लगाया, वॉइड डिस्प्ले नाम का एक फंक्शन लिया जिसमें दो जो वेरिएबल होंगे, जो दो आर्ग्यूमेंट्स होंगे वो होंगे इंटीजर टाइप के, int int, C out enter class and roll number, तो यहाँ पे क्लास की एंट्री करवाई, यहाँ पे रोल नंबर की एंट्री करवाई, और डिस्प्ले जो फंक्शन हमने ऊपर लिया था उसको हमने यहाँ पे कॉल कर लिया। तो record dot class record dot roll number, तो इस तरह से हम क्या करेंगे, इसको यहाँ पे कॉल कर लेंगे और फिर जो फंक्शन की डेफिनेशन थी, डेफिनेशन जो डिस्प्ले फंक्शन था उसकी ये वाली रहेगी, void display int x int y you are in function C out x और वाई की वैल्यू। तो ये फंक्शन हम जो यूज़ कर रहे हैं हम ये वाला, ये हमें करना है passing structure member to function, और इसकी आउटपुट रहेगी enter class and roll number, तो हमने ये डाल दी और फंक्शन जो था उसने हमें ये वैल्यू प्रोवाइड करवा दी। तो ये है हमारा आज का टॉपिक।